दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एनालाइज करेंगे NCL research and services limited. क्या आप भी इस कंपनी को बाई करके फंस चुके हैं? क्योंकि यह कंपनी जैसे ही एक रुपए को ब्रेक करके उसके नीचे आया था, उसके बाद इस कंपनी में लगातार आपको बड़ी गिरावट देखने को मिल रहा है। जिन लोगों ने शॉर्ट टर्म के लिए बाई किया था उस टाइम उन लोगों ने अपना स्टॉप लॉस एक रुपए के पास में जरूर लगाया होगा। अगर नहीं लगाया तो फिर अब क्या करें इस कंपनी के अंदर, क्या इस कंपनी से निकल जाएं या फिर रिकवरी का वेट करें? सब कुछ डिटेल में एनालाइज करके हम आपको इस वीडियो के अंदर बताएंगे, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें, कोई भी पार्ट मिस ना करें। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। तो देखते हैं इस कंपनी के डिटेल को। सबसे पहले अगर इस कंपनी के हम कैंडलस्टिक चार्ट की बात करें तो आप देखेंगे इस कंपनी के अंदर सेलिंग प्रेशर आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा, यानी जो जो कैंडल इसमें सेलिंग का आपको देखने को मिलेगा, रेड कैंडल देखने को मिलेगा, उसमें वॉल्यूम भी अच्छी खासी ग्रोथ आपको देखने को मिलेगा। और जैसे ग्रीन कैंडल पे आप देखेंगे तो ग्रीन कैंडल में वॉल्यूम काफ़ी छोटा सा बनता हुआ दिखा है, यानी लोग बायर्स जो इसमें है वो काफ़ी कम है और सेलर्स काफ़ी ज़्यादा। हर कोई इस कंपनी से निकलने की तैयारी कर रहा है। तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए, क्या आपको भी निकल जाना चाहिए? बिल्कुल दोस्तों, अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए इस कंपनी को बाई कर रखा है तो निकलने की तैयारी कर लें। स्टॉप लॉस किस प्राइस पे लगाएं तो दोस्तों 20 और 18 यानी 18 से 20 के आरएसआई लेवल के बीच में आप चाहें तो अपना स्टॉप लॉस लगाकर इस कंपनी को कंटिन्यू कर सकते हैं। कंपनी जैसे इसको ब्रेक करके इसके नीचे जाए तो तुरंत निकलने की तैयारी कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म वालों को क्या करना चाहिए अगर उसकी बात करें तो दोस्तों उनके लिए जो सपोर्ट लेवल निकल कर आता है वो 50 पैसे और 30 पैसे के पास का निकल कर आता है, यानी 30 पैसे से लेकर 50 पैसे के बीच में। अगर आप उतना होल्ड कर सकते हैं, उतना पेशेंस रख सकते हैं, उतना लॉस बियर कर सकते हैं तो बिल्कुल होल्ड करके चलें, अदरवाइज निकलने की कोशिश करें। 50 पैसे के पास अपना स्टॉप लॉस लगाएं और इस कंपनी को कंटिन्यू करें। जैसे ये 50 पैसे को ब्रेक करके उसके नीचे जाता है तो तुरंत निकलने की तैयारी कर लें। अगर आप उतना रिस्क नहीं लेना चाहते, आपका जो स्टॉप लॉस का प्राइस होना चाहिए वो होना चाहिए 60 पैसे के पास में। जैसे कंपनी इसको ब्रेक करके इसके नीचे निकले तो फिर आप इसमें से निकलने की तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.